टाइप्स ऑफ कंट्रोल, तो टाइमिंग के बेसिस पे हम कंट्रोल को तीन टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। There are three types of control. पहला है प्रोएक्टिव, जिसको हम प्रिडिक्टिव या फिर प्री या फिर feed forward control के नाम से जानते हैं। तो कुछ बुक्स में आपको फीड फॉरवर्ड, कुछ में प्री कंट्रोल, कुछ में प्रिडिक्टिव, कुछ में प्रोएक्टिव के नाम से आपको देखने को मिलेगा। वहीं पर जो दूसरा कंट्रोल है दैट इज Concurrent Control, और तीसरा जो टाइप है दैट इज फीडबैक या फिर पोस्ट कंट्रोल भी कहते हैं। तो एक एक करके हम जो यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो पहला जो कंट्रोल का टाइप है दैट इज प्रिडिक्टिव या फिर प्री कंट्रोल या feed forward control. तो ये क्या होता है कि यहाँ पर जो प्रॉब्लम आने वाली है उसको पहले से ही एंटिसिपेट करके आप जो है यहाँ पर कंट्रोल करते हो। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि सपोज करिए कि आप जो है गाड़ी को लॉन्च करने वाले हो मार्केट में पब्लिक के लिए, तो गाड़ी को लॉन्च करने से पहले आप गाड़ी के जब टेस्टिंग करते हो तो उसी को प्री कंट्रोल कहते हैं। या फिर गाड़ी बनाने वाले हो तो गाड़ी बनाने से पहले आप जो है इनपुट्स की टेस्टिंग करते हो, इनपुट्स को टेस्ट करते हो जिससे कि कोई इनपुट में खराबी ना हो, जिससे कि गाड़ी सही से बने, तो उसी को प्री कंट्रोल कहते हैं। So this control occurs before the activity is going to start, यानी कि कोई भी एक्टिविटी आप स्टार्ट करने वाले हो उससे पहले ही आप जो कंट्रोलिंग टेक्निक्स यूज करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, that is predictive, pre control और feed forward control. This type of control helps to foresee problem ahead of occurrence, यानी कि प्रॉब्लम होने से पहले ही आप जो है उसके लिए तैयार रहते हैं, तो उस टाइप के कंट्रोल को हम प्रिडिक्टिव कंट्रोल कहते हैं। तो therefore action can be taken before such a circumstances arises, यानी कि जैसे कि होता नहीं है कि बीमारी आ-, लगने से पहले आप पहले ही जो है वहाँ पर, अ, प्रिकॉशंस लीजिए ताकि बीमारी आपको हो ही ना। अब कोविड आपको पता है कि मार्केट में कोविड फैल रहा है, अब आप जो है क्या करते हो कि आप जो है पहले से ही ऐसे प्रिवेंटिव टेक्निक्स का यूज़ करते हैं जिससे कि आपको कोविड हो ही ना पाए। आप मास्क यूज़ कर रहे हैं, आप जो है सैनिटाइज़र का यूज़ कर रहे हैं, आप जो है क्लीननेस का ध्यान दे रहे हैं, तो ऐसे में क्या है कि इसको प्रिवेंटिव कंट्रोल कहते हैं, फिर प्रिडिक्टिव कंट्रोल कहते हैं, प्री कंट्रोल कहते हैं। यानी कि कोविड होने से पहले के जो कंट्रोल टेक्निक आप लगा रहे हो, अपने आप को सेव कर रहे हो, उसको प्रिडिक्टिव कंट्रोल कहते हैं। Clear. This involve evaluating the various input. तो ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं, यहाँ पर क्या होता है कि भाई आप कोई प्रोडक्ट बनाने जा रहे हो तो प्रोडक्ट बनाने के लिए आपको इनपुट चाहिए, तो उस इनपुट को पहले से ही आप अच्छे से चेक कर लीजिए कि सारे इनपुट सही हैं, सही स्टैंडर्ड के हैं, जिससे कि जब प्रोडक्ट बने या फिर बनकर तैयार हो तो उसमें कोई डिफेक्ट ना हो। इसी तरीके से management के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आप जो है वहाँ पर पॉलिसीज़ बना देते हैं, आप जो है वहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन पहले ही बता देते हैं कि जिससे सभी मैनेजर्स को पता हो कि उनको क्या करना है क्या नहीं करना है, जिससे कि आगे चल के कोई प्रॉब्लम या फिर कोई गलत काम कोई मैनेजर या फिर कोई एम्प्लॉय ना कर दे। इसलिए तो पॉलिसीज, इसलिए तो टर्म्स एंड कंडीशन बनाई जाती हैं। तो ये पॉलिसीज, टर्म्स एंड कंडीशन ये क्या है, एक तरीके का प्री कंट्रोल है, यानी कि लोग अगर उस पॉलिसी, उस टर्म एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग चलेंगे तो वो जो है सही से परफॉर्म कर सकते हैं। क्लियर। तो जैसा कि हमने बताया कि ये क्या है, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस प्रोग्राम है। तो एग्जाम्पल के तौर पे when an engineer performs test on the braking system of a prototype vehicle Before the vehicle design is moved on to mass produce. तो उसी को क्या कहते हैं, प्रिडिक्टिव या फिर प्री कंट्रोल या फिर feed forward control, यानी कि काम को स्टार्ट करने से पहले जो आप कंट्रोलिंग टेक्निक्स यूज़ करते हैं वो चीज़ प्रिडिक्टिव कंट्रोलिंग टेक्निक कहलाती है। आप जो है कार बनाने वाले हो तो कार का पहले आप प्रोटोटाइप करते हो, तो कार के प्रोटोटाइप में ही आप जो है ब्रेकिंग सिस्टम टेस्ट कर रहे हो, कार के हैंडलिंग चेक कर रहे हो, कार के स्टीयरिंग को चेक कर रहे हो, तो ये सारी चीज़ें प्रिडिक्टिव कंट्रोल या प्री कंट्रोल कहती हैं। क्लियर। नेक्स्ट जो है that is Concurrent control. अब यहाँ Concurrent control में क्या होता है कि जब प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और प्रोसेस के बीच में आप जो है कंट्रोलिंग टेक्निक्स यूज़ कर रहे हैं तो उसको कहते हैं concurrent control. This control occurs when the activities still in process, यानी कि प्रोसेस कंप्लीट नहीं, यानी कि कार बनना स्टार्ट हो गया और कार बनकर अभी जो है कंप्लीट नहीं हुआ है, तो कार बनने के प्रोसेस में है, उसी में जब आप डिफरेंट डिफरेंट कंट्रोलिंग टेक्निक्स का यूज़ करते हैं, कंट्रोल करते हैं, तो उसको Concurrent control कहा जाता है। तो it correct the problem as they happen, तो जैसे जैसे प्रॉब्लम आएगी वैसे वैसे जो है आप यहाँ पर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। प्री कंट्रोल में क्या था, प्रॉब्लम होने से पहले ही आपने जो यहाँ पर तैयारी कर ली थी। क्लियर। Concurrent control में क्या है कि प्रॉब्लम आ रही है उसको तुरंत रिजॉल्व कर रहे हैं। कोविड हो गया किसी पर्सन को तो वो जो है वो आप डॉक्टर के पास जा रहा है, मेडिसिन ले रहा है, प्रिकॉशंस ले रहा है, तो कोविड होने के बाद वो जो है वहाँ पर प्रिकॉशंस ले रहा है, यानी कि अब कोविड हो गया उसको तब वो जो है different different controlling techniques, medicine वगैरह, वो मास्क वगैरह, सैनिटाइजर यूज़ कर रहा है। तो इसीलिए इसको हम रियल टाइम कंट्रोल भी कहते हैं। It checks any problem and examines it to take action before any losses incurred. तो यहाँ पर क्या होता है कि जब कोई प्रोसेस चल रहा होता है तो उस प्रोसेस में जो है हम वहाँ पर चेक करते हैं कि कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सारी चीज़ें सही से चल रही हैं, ताकि कोई बड़ा नुकसान ना हो जाए। क्लियर। तो इसी को Concurrent control कहते हैं। तो एग्जाम्पल के तौर पे फ्लीट ट्रैकिंग बाय जीपीएस, ये फ्लीट ट्रैकिंग यानी कि बहुत सारी गाड़ियाँ जो हैं, आप सपोज करिए कि आप एक जगह से दूसरी जगह सामान जो है ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, तो पूरी चार पाँच गाड़ियाँ आपकी एक साथ जा रही हैं वहाँ पर, तो जो मैनेजर्स होते हैं वो जीपीएस के जरिए उस अपने ट्रांसपोर्टेशन ट्रक को चेक कर सकते हैं कि वो कहाँ से जा रही है, किस रास्ते से जा रही है, और अगर कोई शॉर्टेस्ट डेस्टिनेशन है, कोई शॉर्टेस्ट रूट है, तो उस रूट को जो है आप अपने ड्राइवर्स को वहाँ पर बता सकते हो, जिससे कि वो ट्रैफिक से बच सकें और सही टाइम पर जो है वहाँ पर अपने और कम डिस्टेंस कवर करते हुए सही टाइम पर जो है अपने डेस्टिनेशन पर पहुँच जाए। तो फी फ्लीट ट्रैकिंग बाय जीपीएस, ये क्या एक तरीके का Concurrent control का एग्जाम्पल है। इसी तरीके से आप देखते होंगे कि, अ, जो है प्रोडक्ट बन रहा होता है, बीच में मशीन ख़राब हो गई, मशीन जैसे ही ख़राब होती है वहाँ पर तुरंत उसको रिपेयर करके तुरंत फिर से काम शुरू हो जाता है, तो वो भी क्या एक तरीके का Concurrent control कहलाता है। क्लियर। नेक्स्ट है Feedback control, यानी कि आपने प्रोसेस के स्टार्ट होने से कंट्रोल कर, पहले कंट्रोल कर लिया, that is pre control, process के ड्यूरेशन में कंट्रोल कर लिया, that is called concurrent control, जिसको हम स्टीयरिंग कंट्रोल भी कहते हैं या फिर रियल टाइम कंट्रोल कहते हैं। वहीं पर जब प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, सब सारा काम कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद फिर आप जो है अपनी परफॉर्मेंस को चेक करते हो और जो भी जो भी प्रॉब्लम्स आई थी उनको कंट्रोल करते हो, तो that is feedback control. This process involves collecting information about a finished task, assessing that information and improvising the same type of task in the future. यानी कि आपको क्या है कि भाई ऑर्गेनाइजेशन में सेम टास्क जो है आपको बार बार परफॉर्म करना पड़ता है, या मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी है तो सेम मैन्युफैक्चरिंग आपको जो है बार बार करनी पड़ती है। तो एक बार जो मैन्युफैक्चरिंग में प्रॉब्लम आ गई उसको उसके इन्फॉर्मेशन को एसेस करके जो भी प्रॉब्लम्स आई थी मैन्युफैक्चरिंग में उसको रिजॉल्व करके जो है सॉल्व कर लेना, जिससे कि नेक्स्ट जब हम मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो वो प्रॉब्लम दोबारा से ना आए। तो that is feedback control. Clear? यानी कि आपने क्या किया, आपने देखा कि जब आपने पहली बार जो है प्रोडक्ट बनाया तो उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आई, उस प्रॉब्लम को जब दूसरी बार प्रोडक्ट बनाओगे तो वो प्रॉब्लम ना आए, तो उस टाइप के कंट्रोल को क्या कहते हैं, Feedback control. जो पहली बार प्रोसेस कर रहे हो, पहली बार प्रोडक्ट बना रहे हो, उसको बनाने से पहले ही आपने जो कंट्रोल टेक्निक यूज़ कर लिया, प्री कंट्रोल। प्रोडक्ट को बनाते वक्त जो है जो कंट्रोलिंग टेक्निक्स यूज़ की, that is concurrent control. Product को बनाने के बाद आपने उससे इन्फॉर्मेशन लिया, कौन-कौन सी प्रॉब्लम आई थी, उस प्रॉब्लम को जो है आपने ध्यान में रखा, और जब नेक्स्ट टाइम जब प्रोडक्ट बनाने जाओगे तो उन प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व कर लेते हो, तो that is called feedback control. तो यहाँ पर क्या होता है कि आप जो है किसी को टारगेट दे देते हो, वो टारगेट कंप्लीट कर लेता है, टारगेट कंप्लीट करने के बाद जो है उसकी परफॉर्मेंस को आप रिव्यू करते हो और जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं उसको जो है आप वहाँ पर कंट्रोल करते हो, तो that is called feedback control. जैसे कि सेल्स गोल का टारगेट होता है, तो वहाँ पर क्या होता है कि जो सेल्स टीम होती है उनको जो है उनका सेल्स गोल दे दिया जाता है और कहा जाता है कि आपको ये तीन महीने में अपने गोल को अचीव करना है। उसके बाद जब तीन महीने हो जाते हैं, तीन महीने बाद वो आएंगे और उनकी परफॉर्मेंस को रिव्यू किया जाता है और चेक किया जाता है कि उन्होंने अपने गोल को अचीव किया कि नहीं किया। अगर नहीं किया तो उसके लिए जो है उनको प्रॉपर ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है, फिर जो भी उनका जो है प्रोग्राम होता है जिसके जरिए उनके सेल्स को इम्प्रूव किया जा सके, वो टेक्निक वहाँ पर यूज़ की जाती है। क्लियर? तो इसी को कहते हैं Feedback control. वहीं पर जब तीन महीने सेल्स कर रहे थे तो उस तीन महीने के ड्यूरेशन में ही अगर जो है वहाँ पर कंट्रोल किया जाता तो उसको कहते हैं Concurrent Control. और वहीं पर सेल्स टीम द्वारा सेल्स को स्टार्ट करने से पहले जो कंट्रोल आप करते तो वो चीज़ प्री कंट्रोल कहलाती है। क्लियर? सेल्स टारगेट जो दिया था तीन महीने का, वो तीन महीने कंप्लीट होने के बाद जो कंट्रोलिंग टेक्निक यूज करोगे वो Feedback control को कहलाएगा। Clear? Wish you all the best, keep watching.